सभी दर्शकों को बाबा बड़गड़ नाथ की राम राम। दर्शकों, आज हम इस वीडियो में धनतेरस के दिन धन बरसाने वाले उपाय के बारे में बताएंगे, विस्तार से बताएंगे। इस महा उपाय को कर लेने के बाद वास्तव में आपके चहुँ ओर भी धन बरसना शुरू हो जाएगा। तो यह कैसे होगा और क्यों होगा, वह कौन सा उपाय है, इन सभी बातों को जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। तो मेरे साथ साथ वीडियो में बने रहें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें, ताकि इसी तरह के उपयोगी वीडियो आपको समय समय पर नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलते रहें। दर्शकों, पंचदिवसीय पर्व दीपावली बस कुछ ही दिनों शेष रह गया है, जिसको उल्लास के साथ सभी लोग मनाते हैं। लोगों ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी है। इस पर्व का प्रारंभ धनत्रयोदशी यानी धनतेरस से होता है, जो इस बार 23 अक्टूबर 2022 के दिन रविवार को होगा। इस पर्व के कई महत्व हैं, किंतु अधिकांश लोग खरीदारी को ही इस पर्व का मतलब समझते हैं। इस दिन वाहन खरीदें या फिर बर्तन या आभूषण, इस विधि से पर्व को मनाएंगे तो आपके घर में भी सुख शांति और लक्ष्मी सदैव वास करेंगी। तो दर्शकों, धनतेरस के दिन आयुर्वेद के ज्ञाता भगवान धन्वंतरी जी का प्रादुर्भाव हुआ था। उनके हाथ में अमृत कलश था जो कि संजीवनी है। धन धन्वंतरी जी वास्तव में श्री हरि विष्णु जी का ही एक स्वरूप हैं। इस दिन भगवान धन धन्वंतरी के पूजन का विधान किया गया है। इस दिन गृहस्थ लोग ओम नमो भगवते धन्वंतराय विष्णु रूपाय नमो नमः मंत्र का जप करें तो परिवार में रोगों का नाश हो जाता है और आरोग्यता प्राप्त होती है। साथ ही व्यक्ति दीर्घायु को भी प्राप्त हो जाता है। तो इस धनतेरस आप भी इस महामंत्र के साथ जरूर करें। वहीं धनतेरस से पाँच दिन तक यम को प्रसन्न करने के लिए दीप जलाया जाता है। यम अर्थात मृत्यु के देवता, यम को प्रसन्न करने से अकाल मृत्यु से मुक्ति मिल जाती है। धनतेरस की रात को आप सभी लोग आटे का दीपक बना लें। आटे का दीपक नहीं बना सकते हैं तो मिट्टी का दीपक ही ले लें और उसमें तेल भर दीजिए। रुई की बाती चौमुखी करके रख दीजिए और चारों सिरों को जला दीजिए। यह चारों सिरे धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के प्रतीक माने गए हैं। दीपक शाम को घर के दरवाजे या फ्लैट के दरवाजे पर रख दें। विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ भी अवश्य करें। आप देखेंगे कि वास्तव में यह इतना चमत्कारिक ढंग से काम करेगा यह उपाय कि वास्तव में यह चहुओर आपकी प्रगति का सूचक बन जाएगा, प्रगति का द्योतक बन जाएगा। वहीं धनतेरस का दिन खरीदारी करने के लिए एक अबूझ मुहूर्त माना गया है।
और हर कोई अपनी सामर्थ्य के अनुसार खरीदी कर सकता है। इस दिन लंबे समय तक चलने वाली वस्तुएं जैसे वाहन, आभूषण, बर्तन, वस्त्र खरीदे जाते हैं। इस दिन चांदी के बर्तन खरीदना अत्यंत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। इस दिन घर में खीर बनाना चाहिए और खरीदे हुए बर्तनों में परोस कर श्री नारायण का भोग लगाना चाहिए। और इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि घर में खंडित या चिटके हुए बर्तन ना रखे जाएं, उन्हें तुरंत हटा दें। वहीं धनतेरस के दिन वाहन खरीदना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। वाहन लेना है तो धनतेरस की तिथि लगने के बाद ही उसकी डिलीवरी लें। शुभ मुहूर्त में जो भी वस्तु खरीदी जाती है वह स्वतः ही शुभ हो जाती है और आपकी तरक्की का द्योतक बन जाती है। नए वाहन घर में लाने के बाद विधि विधान से उसका पूजन अवश्य करें, तभी उसका उपयोग करें। साथ ही पुराने वाहन का भी पूजन आपको अवश्य करना चाहिए। तो दर्शकों, ये थे कुछ खास उपाय जिसे आपको ज़रूर आजमाना चाहिए। तो दर्शकों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले दिनांक पर। तब तक के लिए एक बार पुनः सभी दर्शकों को राम राम।